हेलो दोस्तों, डे नंबर 11 100 डे सीरीज, वन टेंथ पोर्शन अपना 100 डेज का खत्म हो चुका है। टेंथ डे में मैंने आपको एक शीट दी थी जिसमें मैंने आपको basic questions plus advance question, ये सारे उसमें मैंने क्वेश्चन इंसर्ट किए थे। वही शीट का सोल्यूशन अपन डे नंबर 11 में डिस्कस करने वाले हैं। तो अपन बेसिक क्वेश्चन से एडवांस क्वेश्चन, फिर एडवांस क्वेश्चन से मिसिंग फिगर, ये सारे क्वेश्चंस में चलते हैं। ध्यान से, आपने अगर बना लिया होगा तो बहुत अच्छी बात है दोस्तों, अगर नहीं बनाया है तो मेरे साथ देखते जाइए कहां कहां दिक्कत आ रही है। सबसे पहला क्वेश्चन है कैलकुलेट एनडीपी एमपी, जीडीपी एमपी दिया है, डेप्रिसिएशन दिया है। तो मैं एक चीज आपको याद दिला दूं, ध्यान से समझना। अगर आपको ग्रॉस, अगर आपको ग्रॉस को नेट में कन्वर्ट करना है, अगर आपको ग्रॉस को नेट में कन्वर्ट करना है तो आपको डेप्रिसिएशन माइनस करना चाहिए। अगर आपको नेट से ग्रॉस जाना है तो आपको डेप्रिसिएशन को प्लस करना चाहिए। क्वेश्चन क्या है? ग्रॉस से नेट पे जाना है। कैसे पता चला? हमें ग्रॉस दिया है और उसे नेट बनाना है। सर बाकी चीजें, बाकी चीजों में कोई कंपैरिजन नहीं है, डोमेस्टिक से डोमेस्टिक, एमपी से एमपी, प्रोडक्ट टू प्रोडक्ट। मतलब यहां सिर्फ एक काम करना है, आप डेप्रिसिएशन को माइनस करिए सत्तर हजार में से और आपका आंसर आ जाएगा दोस्तों एनडीपीएमपी। तो अपना आंसर आ रहा है एनडीपीएमपी फिफ्टी एट थाउजेंड, ठीक है। Question number two, calculate GDP MP. ओ तेरी, यहां पर आपको नेट को किसमें कन्वर्ट करना है? ग्रॉस में, बाकी चीजों में कंपैरिजन नहीं है। तो आप एक काम करिए, सिंपल एनडीपी सॉरी जीडीपी एमपी निकालने के लिए, जीडीपी एमपी निकालने के लिए डेप्रिसिएशन को नेट में ऐड कर लीजिए, तो आपका आंसर आ गया दोस्तों एक लाख दस हजार। फिर अपने को देखना है third question, calculate GDP at FC. अब ध्यान से समझो दोस्तों, यहां पे चालू होता है दूसरे टाइप ऑफ क्वेश्चन, मतलब क्या, जहां पे अब आपको एमपी और एफसी के बारे में डिस्कशन करना है। तो ध्यान से समझो, अगर आपको एमपी से एफसी जाना है, अगर आपको एमपी से एफसी जाना है तो आईटी माइनस सब्सिडीज ऐड, और अगर आपको एफसी से एमपी जाना है तो आईटी प्लस और माइनस सब्सिडीज। तो करके देखते हैं क्या सीन है यहां पर। क्वेश्चन नंबर थर्ड में देखते हैं। पहले आप अपने को डिस्कस करना पड़ेगा कि कैलकुलेट क्या करने बोला है, मतलब हमको जाना एफसी में है और दिया हमको एमपी है। तो एक काम करते हैं, एमपी, एमपी से एफसी जाना है, मतलब हमें जितने में बिका उसको वापस बनाना है, कितने में बना। तो जब हम बेचते हैं ना तो हम आईडीटी को प्लस कर देते हैं। तो जब हमें वापस से बनाने बोल रहा है कि कितने की कॉस्ट थी वो निकालो, तो मार्केट प्राइस में से आईडीटी को माइनस करेंगे और सब्सिडी को क्या करेंगे, प्लस। तो यह जाएगा दोस्तों 77 में से 12 गया, ये हो गया 65, और 65 65 प्लस 10 75।
यहाँ तक चले दोस्तों, ये हो गया अपना third question, calculate GDP MP, GDP FC दिया। अच्छा, अब एफसी से कहां जाना है अपने को? एमपी जाना है। एफसी से एमपी जाना है, मतलब फैक्टर कॉस्ट से जितने में बना, मतलब हमें मार्केट प्राइस निकालना है। जब भी मैंने एक चीज बोली थी टेंथ वीडियो में, जब भी आपको मार्केट प्राइस निकालना है तो आपको इनडायरेक्ट टैक्स को प्लस करना पड़ेगा, क्योंकि कोई भी शॉपकीपर जब किसी भी कस्टमर को कोई भी प्रोडक्ट बेचता है तो बिल में पहले जीएसटी ऐड करता है। तो सर आपको कैसे पता चला? देखो कैलकुलेट के बाजू में क्या लिखा है, मार्केट प्राइस, और दिया क्या है हमें, फैक्टर कॉस्ट, मतलब हमें बने से कहां पे जाना है, बीके पर। तो जीडीएफसी, जीडीपीएफसी में हम इनडायरेक्ट टैक्स ऐड कर देंगे और सब्सिडीज माइनस कर देंगे। अब हमने सब्सिडीज अगर माइनस किया तो 13 और 4, 13 और 4 का डिफरेंस हो जाएगा दोस्तों 9, और 66 में अगर मैं 9 जोड़ दूं तो यह आ जाता है दोस्तों 75,000। अब चलते हैं फिफ्थ नंबर क्वेश्चन में, कैलकुलेट एनडीपीएफसी और जीडीपीएमपी। सर यहां पर आईडीटी और सब्सिडी नहीं दिया है, तो इसका मतलब ये क्वेश्चन बन जाता है दोस्तों एनआईटी वाला। अब एनआईटी वाले क्वेश्चन में आपको ध्यान रखना है, ध्यान रखना ना, एकदम मस्त चीज बताने वाला, बहुत फोकस करके सुनेंगे दोस्तों, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज। एनआईटी वाले में जो आईटी के साथ आप करेंगे, जो ट्रीटमेंट आप आईटी के साथ करेंगे, इनडायरेक्ट टैक्स के साथ करेंगे, सेम सेम ट्रीटमेंट आपको एनआईटी के साथ करना है। क्यों? Net indirect tax, net indirect tax मतलब ये जो वैल्यू है ना, ये इनडायरेक्ट टैक्स ही बचा है। कहां से बचा है? जब आईडीटी में से सब्सिडीज माइनस कर देते हो ना, तो जो वैल्यू बचती है वो नेट इनडायरेक्ट टैक्स बचती है। सर कभी नेट सब्सिडीज नहीं बच सकती क्या? प्रैक्टिकली सोचोगे ना दोस्तों तो पॉसिबल ही नहीं है। हमेशा इनडायरेक्ट टैक्स के फॉर्म में गवर्नमेंट को रेवेन्यू ज्यादा होगा और हमेशा सब्सिडी के फॉर्म में एक्सपेंडिचर गवर्नमेंट का कम होगा, तो इसका मतलब आईटी ज्यादा बच रहा है, तो नेट इनडायरेक्ट टैक्स। अब नेट इनडायरेक्ट टैक्स ध्यान से समझो, अगर मार्केट प्राइस से एफसी जाने के लिए हम आईटी को माइनस करते हैं तो नेट आईटी को भी माइनस करेंगे, और एफसी से एमपी जाने के लिए अगर आईटी को प्लस करते हैं तो नेट आईटी को भी हमको क्या करना पड़ेगा, प्लस। बेसिकली ये छोटे भाई बड़े भाई ये सेम घर के, घर सेम है, सेम कास्ट है, बस आईटी छोटा भाई है, नेट इनडायरेक्ट टैक्स बड़ा भाई है, तो ध्यान रख लो। अब फिफ्थ क्वेश्चन, हमें एमपी से एफसी जाना है, कैसे पता चला सर? कैलकुलेट के बाजू में एफसी दिया है, मतलब जाना वहां है, कन्वर्ट करना किसको है, एमपी को, तो एमपी से एफसी जाना है, एमपी से एफसी, एनआईटी माइनस करना पड़ेगा, तो हम एनआईटी माइनस कर देते हैं। ये हो गया दोस्तों 94,000, कितना हो गया 94,000। सिक्स क्वेश्चन में देखते हैं, कैलकुलेट एमपी करने बोल रहा है, एफसी से कहां जाना है, एमपी, एफसी मतलब मार्केट फैक्टर कॉस्ट से कहां जाना है, मार्केट प्राइस, तो हम एनआईटी को क्या करना पड़ेगा दोस्तों, प्लस करना पड़ेगा, तो हम प्लस कर लेते हैं। ये हो गया दोस्तों 10, 10 हो गया एक छियालीस, एक छियालीस और 8, ये हो गया दोस्तों एक चौवन, वन फिफ्टी फोर। ठीक है दोस्तों, अब आते हैं ओए होए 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 क्वेश्चन नंबर 7, देखो तो एक बार बहुत ध्यान से समझना।
क्वेश्चन नंबर सेवन में अभी तक जो हमने सब पढ़ा है वो सब यूज होने वाला है एक्सेप्ट फीफा फीटा। मैं आपको फीफा फीटा की भी ना एक नंबर ट्रिक याद दिला रहा हूं, बहुत ध्यान से याद रखेंगे, हमेशा ये ट्रिक आपको काम आने वाली है। पहली ट्रिक, अगर क्वेश्चन में आपको डोमेस्टिक दिया है, निकालना नेशनल है। एक बार और ध्यान से समझो दोस्तों, पूरा फोकस इधर। डोमेस्टिक दिया है और आपको बोल रहा है नेशनल इनकम निकालो, डोमेस्टिक दिया है नेशनल निकालो, और डोमेस्टिक दिया है इसका मतलब इसमें एक वैल्यू रहती है फीटा। कैसे पता चला? Domestic is the sum of two income, normal resident earned income in India, non resident earned income in India, but वो नॉन रेसिडेंट को पैसे देने होंगे तो डोमेस्टिक में फीटा रहता है। लेकिन हमें चाहिए क्या? नेशनल, तो इसको हमें हटाना पड़ेगा। और नेशनल इनकम की एक इनकम है जो इसमें नहीं है, वो है दोस्तों फैक्टर इनकम फ्रॉम अब्रॉड। कौन सी इनकम नहीं है? Factor income from abroad. तो डोमेस्टिक से नेशनल जाने के लिए आपको फीटा माइनस करना पड़ेगा और फीफा प्लस। अब मैं आपको एक ट्रिक बता रहा हूं, ध्यान से समझना। देखो क्वेश्चन में क्या दिया है, डोमेस्टिक दिया ना, तो क्लिक कर लो दिमाग में, डोमेस्टिक दिया है इसका मतलब फीटा उसमें ऑलरेडी है, और जो ऑलरेडी है उसे हमें माइनस करना पड़ेगा। तो भैया पहले तो फीटा में माइनस कर लिया तो फीफा ऑब्वियस सी बात है क्या हो जाएगा, प्लस। अब हमें ग्रॉस से अच्छा डेप्रिसिएशन का तो कोई यूज ही नहीं हुआ, क्यों नहीं हुआ सर? ग्रॉस से ग्रॉस जा रहे हैं, एमपी से एमपी में कोई कन्वर्जन नहीं है, तो 176 में 26 जोड़ेंगे अपन तो ये हो जाएगा दोस्तों अपना तीन, दो लाख दो हजार, और दो लाख दो हजार में से अगर 32 माइनस करें तो ये हो जाएगा दोस्तों एक लाख सत्तर हजार। कितना हो जाएगा? एक लाख सत्तर हजार। अब आगे चलते हैं एट्थ क्वेश्चन में, ध्यान से समझो, ध्यान से इस बार अच्छे से समझना दोस्तों, यही फीफा फीटा वाला। सर बहुत डाउट हो रहा है अभी, एक बार और, एक बार और चलते हैं दोस्तों। आपको ध्यान देना है क्वेश्चन में आपको दिया क्या है, रादर देन पूछा क्या है, पहले ये चलते हैं दिया क्या है। आपको क्या दिया है? नेशनल दिया है। नेशनल दिया है मतलब इसमें कौन सी अमाउंट होगी। National income is all about normal resident in India plus normal resident outside domestic territory. तो जो आउटसाइड डोमेस्टिक टेरिटरी वाले वो पैसा लेके आएँगे ना, मतलब नेशनल इनकम में एक इनकम हमेशा जो रहती है वो कौन होती है दोस्तों? फीफा। और ध्यान दो जो ऑलरेडी है उसको तो प्लस नहीं कर सकते तो उसको माइनस करना पड़ेगा, और जो हमारे पास नहीं है तो फीटा को क्या करना पड़ेगा? प्लस। क्यों कर रहे हैं सर? क्योंकि अब हम जा रहे हैं नेशनल से कहां जा रहे हैं दोस्तों? हम जा रहे हैं डोमेस्टिक, और डोमेस्टिक में हमें फीटा चाहिए रहता है। नेशनल में फीफा है लेकिन डोमेस्टिक में फीफा का कोई मतलब नहीं, फीटा का मतलब है, इसलिए फीफा को माइनस करो और फीटा को क्या करो? ऐड। क्या निकालने के लिए? डोमेस्टिक। क्वेश्चन देखते हैं क्या दिया, कैलकुलेट। अच्छा डोमेस्टिक पूछा है, दिया नेशनल है, तो इसका मतलब नेशनल जैसे ही पता चला नेशनल दिया है वैसे ही फीफा को कर दो माइनस, टेंशन ही नहीं। फीफा को कर दिया भैया हमने माइनस, तो फीटा क्या हो जाएगा? प्लस। डेप्रिसिएशन का कोई काम ही नहीं है, कंफ्यूजन के लिए दिया है।
अब फीफा अगर माइनस करना है तो हो जाएगा एक चौबीस और एक चौबीस और ये हो जाता है एक बयालीस। क्या हो जाएगा दोस्तों? एक बयालीस। ठीक है, अब आगे चलते हैं कैलकुलेट जीएनपी जीडीपी ओ एन फीफा। अब मेरे को ये बताओ, जैसे एनआईटी और आईटी ये दोनों सेम घर के हैं, एग्री कर रहे हो? हाँ सर बिल्कुल। तो सोचो फीफा और एन फीफा ये भी तो सेम घर के होंगे ना दोस्तों। अगर फीफा है तो एन फीफा क्या होगा? सर एन फीफा क्या होता है पता है? जब आप factor income from abroad is greater than factor income to abroad, जब हम पैसा ज्यादा आ रहा है इंडिया में, पैसा कम जा रहा है इंडिया से, तब आपकी जो अमाउंट बचती है ना दोस्तों, वो क्या बचता है? Net factor income from abroad. तो अब क्या करना है, जो काम आपने बड़े भाई छोटे भाई के साथ किया है वही काम, ओ तेरी, वही काम आपको क्या करना है, वही काम छोटे भाई से जैसा काम करवाया वही काम अपने को थोड़ा सा ग्लिच दोस्तों, कोई बात नहीं, मैं इसको मिटा लेता हूं, थोड़ा सा ग्लिच हो रहा था। हाँ तो ध्यान से समझना। अब अपने को क्या करना है, अब अपने को क्वेश्चन पे जाना है। क्या लिखा है? कैलकुलेट जीएनपी एट एमपी और जीडीपी एमपी। अब देखो डोमेस्टिक, मैंने क्या बोला था, अगर डोमेस्टिक इनकम दी है मतलब उसमें कौन होगा, जल्दी बोलो, जल्दी बोलो, नहीं नहीं जल्दी बोलो, बोल दिए सर, एक बार और बोलो। अगर डोमेस्टिक दिया है मतलब कौन सी इनकम है उसमें, फीटा, और अगर नेशनल इनकम दिया है तो उसमें कौन सी इनकम है, फीफा। यहां देखते हैं क्वेश्चन में क्या दिया, डोमेस्टिक दिया है मतलब इसमें कौन सी इनकम है सर, इसमें ना फीटा है तो फीटा को माइनस करते हैं और एन फीफा को प्लस करते हैं। हो गई गलती। अगर एन दिया है ना, नेट में दिया है, तो इसका मतलब उस क्वेश्चन में फीफा से फीटा वाली अमाउंट ऑलरेडी एडजस्टेड है। मतलब सर यहां हो गया एक लोचा, इसको अच्छे से समझना फिर से एक बार। अगर क्वेश्चन में नेट वर्ड दे दिया ना तो इसका मतलब ये फीफा फीटा का केस ही खत्म हो गया। हमें सिर्फ एक चीज ध्यान रखनी है, अगर एन वाला सीन दे दिया, एन वाला सीन दे दिया तो अगर साथ में अगर ये फीफा फीटा वगैरह भी देगा ना, इसको यूज नहीं करना है। तो सर एक बार बता दो क्या करना है, तो ध्यान से समझो। क्वेश्चन में ऑलरेडी क्वेश्चन में दिया क्या है, डोमेस्टिक दिया है। डोमेस्टिक रहता है तो हम उसमें से क्या माइनस करते हैं सर, फीटा माइनस करते हैं। लेकिन यहां करने की जरूरत क्यों नहीं है, क्योंकि क्या दिया है, एन फीफा। तो मुझे बताओ अगर फीटा माइनस करते हैं तो फीफा को क्या करते हैं, प्लस, तो एन फीफा भी क्या होगा, प्लस, क्योंकि फीफा और एन फीफा दोनों सेम घर से बिलोंग करते हैं, तो हमने इसलिए एन फीफा को भी क्या कर दिया, प्लस। तो यहां फीटा किसी काम का नहीं है, तो ये आ जाएगा दोस्तों दो लाख सोलह हजार।
अब आते हैं दोस्तों एडवांस क्वेश्चन की तरफ। एडवांस क्वेश्चन, ये एडवांस क्वेश्चन क्यों क्यों इसमें सब सारी चीजें एक साथ आने वाली। चलो सबसे पहला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं अपन, क्वेश्चन नंबर वन। ठीक है, अब मैं आपके साथ एक साथ सॉल्व करते जाता हूं। सबसे पहले देखो कैलकुलेट एनएनपीएफसी, मतलब कैलकुलेट करना है अपने को एनएनपीएफसी, दिया क्या है अपने को जीडीपीएमपी। तो ठीक है, काम करते हैं, पहले लिख लेता हूं जो दिया है मेरे को जीडीपीएमपी, और कैलकुलेट किसको करना है एनएनपीएफसी। अब जीडीपीएमपी में एक एक करके मैं उसको एडजस्ट करते जाता हूं। तो सबसे पहले मैं काम करता हूं, ग्रॉस से नेट की ओर जाता हूं। जब मैं ग्रॉस से नेट की ओर जाता हूं तो मुझे डेप्रिसिएशन चाहिए, दिया है क्या? हाँ दिया है। तो डेप्रिसिएशन क्या हो जाएगा दोस्तों, माइनस आठ हजार पांच सौ करना है मेरे को माइनस सेवेंटी एट थाउजेंड में से सेवेंटी एट थाउजेंड में से आठ हजार पांच सौ क्या करना है माइनस, ये हो गया सतहत्तर पांच सौ। अब आगे चलते हैं एनआईटी, वो छोड़ो, डी से कहां जाना है अपने को, सॉरी डोमेस्टिक से कहां जाना है, नेशनल। फिर से एक बार, अगर डोमेस्टिक इनकम दी है मतलब क्या ऑलरेडी दिया है आपको सर, इसमें ना ऑलरेडी फीटा है, और अगर फीटा है तो उसको करना है माइनस, उसको करना है माइनस, लेकिन वो यूज क्यों नहीं हो रहा, क्योंकि क्या दे दिया दोस्तों, एन फीफा। तो अब फीटा अगर माइनस करते हो तो एन फीफा को क्या करना पड़ेगा, प्लस करना पड़ेगा। तो यहां पर जो N F I A, N F I A, N F I A और एन, एन फीफा एक ही चीज है, 6546 प्लस करेंगे। और फिर है एमपी से एफसी जाना है, एमपी से कहां जाना है एफसी, मतलब हमें मार्केट से वापस कॉस्ट निकालनी है, तो उसको करना पड़ेगा, हटाना पड़ेगा एनआईटी को, और एनआईटी कितना है 7450। इसके लिए थोड़ा सा मैं क्या है यूज करने वाला हूं कैलकुलेटर, और कैलकुलेटर यहां नहीं है दोस्तों, मैं काम करता हूं मोबाइल यूज कर लेता हूं। ठीक है, टेंशन मत लेना, आप लोग भी कैलकुलेट करिए, मैं भी कैलकुलेट करता हूं, क्योंकि टाइम जाएगा अपना। अगर मैं सॉल्व करने बैठ गया और गलती हो गई तो आप कमेंट करने लग जाओगे कि सर से गलती हो गई। तो 78 माइनस, सॉरी माइनस, हाँ 8500, फिर प्लस 6540 और माइनस 7450, ये आ रहा है दोस्तों 68590। एक बार सर वो एन फीफा वाला बता दीजिए तो हम लोग का टेंशन खत्म। ध्यान दो, अगर क्वेश्चन में डोमेस्टिक है इसका मतलब फीटा है, तो फीटा को हटाना है, लेकिन फीटा क्यों नहीं यूज किए, क्योंकि ऑलरेडी नेट दिया था। चलो सेकंड क्वेश्चन ट्राई करते हैं, कैलकुलेट जीडीपी एमपी। ठीक है, कैलकुलेट जीडीपी एमपी दिया क्या है, एनएनपीएफसी, कोई बात नहीं, तो अपन पहले लिख लेते हैं एनएनपीएफसी, निकालना क्या है हमें जीडीपी एमपी। अब मेरे साथ करते जाओ दोस्तों, साथ साथ करते जाओ। सबसे पहले मैं अमाउंट लिख लेता हूं 8000, और जीडीपी एमपी हमको पूछा है, ठीक है। तो नेट से ग्रॉस जाना है तो पहले क्या करूँगा सर दोस्तों, डेप्रीसिएशन क्या कर दूँगा, ऐड 6500। फिर उसके बाद मुझे एन को डोमेस्टिक बनाना है। याद करो अगर नेशनल दिया है इसका मतलब ऑलरेडी क्या दिया है दोस्तों, फीफा दिया है। और अगर फीफा दिया है तो ढूंढो, हाँ एन फीफा दिया है, तो जब जो दिया है ऑलरेडी उसको क्या करना पड़ेगा, माइनस एन फीफा, क्योंकि दोनों सेम घर के हैं, एन फीफा को हटा देते हैं 9000। और अपने को एफसी से एमपी जाना है, मतलब हमें मार्केट जाना है, तो मार्केट जाना है तो दोनों वैल्यू दी है, तो नेट इनडायरेक्ट टैक्स को प्लस करना पड़ेगा, सॉरी IT को माइनस करना पड़ेगा, प्लस करना पड़ेगा सॉरी, और सब्सिडी को माइनस, सब्सिडी को माइनस, सब्सिडी हो गया zero four six zero four zero और IT seven six five zero. अब अपन इसको सॉल्व करते हैं दोस्तों, ये हो जाएगा अपना टोटल करते जाते हैं, मेरे साथ करिए टोटल। अरे बुक माई शो क्यों खुल रहा है, वाओ क्या बात है, मन की बात सामने आ गई। आठ हजार, आठ हजार plus, plus six thousand five hundred minus नौ हजार और नौ हजार और plus seven six five zero और माइनस सिक्स फोर जीरो, ये हो गया सेवन डबल वन जीरो, ये कितना आ गया सेवन डबल वन जीरो। अब आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड में। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या दिया है, कैलकुलेट एनएनपीएफसी। अब एक काम करते हैं, यहीं पे चालू कर देते हैं, अपने को बनना चाहिए, यहीं पे बनना चाहिए। ग्रॉस से नेट जाना है माइनस डेप्रीसिएशन, डी से एन जाना है मतलब डी में फीटा होगा, फीटा होगा तो उसको हटाना पड़ेगा और जो नहीं है उसको प्लस करना पड़ेगा। और एमपी से एफसी जाना है मतलब मार्केट से वापस कॉस्ट में जाना है। तो ये हो गया दोस्तों अपना, ये हो गया अपना दोस्तों कैलकुलेशन पार्ट। अब करते हैं 78 माइनस आठ हजार पाँच सौ minus seven four zero plus six four zero minus तीन हजार, यह आ गया दोस्तों six five five nine zero, six five five nine zero. और गुरु अब चालू करते हैं एडवांस क्वेश्चन जो मिसिंग फिगर वाले, मिसिंग फिगर वाले ज्यादा क्वेश्चंस आएँगे दोस्तों। जैसे देखो ये क्या है, देखो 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 इनडायरेक्ट टैक्स पूछा हुआ है, आ, फिर क्या पूछा है और कुछ है क्या और भी होगा नीचे, फिर आपको डेप्रिसिएशन पूछा हुआ है, इंक factor income to abroad. ऐसे क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है मैं आपको बताने वाला हूं, लेकिन सबसे पहले अपन शुरू करते हैं थोड़े से एडवांस में भी बेसिक। वाओ क्या नाम दिया सर आपने, एडवांस में बेसिक। कैलकुलेट डोमेस्टिक इनकम, मैंने आपको पिछले वीडियो में टेंथ वीडियो में बताया था। <coughs> डोमेस्टिक, सॉरी डोमेस्टिक इनकम मतलब होता है दोस्तों एनडीपीएफसी, और नेशनल इनकम मतलब क्या होता है एनएनपीएफसी। तो हमें निकालना क्या है, एनडीपीएफसी निकालना है। दिया क्या है अपने को, जीएनपीएमपी दिया है। तो जीएनपीएमपी में ध्यान देना, जीएनपीएमपी को क्या बनाना है, एनडीपीएफसी। तो सबसे पहले मैं ग्रॉस को नेट के लिए डेप्रीसिएशन माइनस करूंगा, फिर एमपी से एफसी जाने के लिए, एमपी से एफसी जाने के लिए मैं क्या करूंगा, अच्छा ये दो बार डेप्रिसिएशन, ये शायद हाँ ये एन फीफा दिया दोस्तों, एन फीफा, हाँ। तो अब मुझे एमपी से एफसी जाना है मतलब मार्केट से फैक्टर कॉस्ट जाना है तो अपन एक काम करेंगे, इनडायरेक्ट टैक्स को माइनस करेंगे और सब्सिडीज को प्लस करेंगे। और नेशनल से डोमेस्टिक, नेशनल में फीफा ऑलरेडी रहता है दोस्तों, और ये भी एन फीफा है, मतलब दोनों सेम भाई लोग हैं, सेम घर के हैं। फीफा को माइनस करोगे तो एन फीफा को भी माइनस करोगे, लेकिन ऑलरेडी ये किसमें दिया है दोस्तों, माइनस में, तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस। ये आंसर निकालो और मुझे बताओ दोस्तों कमेंट में कितना आया। फिर अपन डिस्कस करते हैं question number two, national income और एनएनपीएफसी। एनएनपीएफसी मतलब जीडीपी एमपी को एनएनपीएफसी में ले जाना है, तो एक एक करके डिस्कस करते हैं। ग्रॉस को किसमें कन्वर्ट करना है, नेट में। उसके लिए मुझे क्या चाहिए, डेप्रिसिएशन। मैंने फोर्थ या थर्ड या फोर्थ या फिफ्थ वीडियो में बताया था कि depreciation is also known as consumption of fixed capital. तो डेप्रिसिएशन माइनस हो गया, जीडीपी एमपी में से डेप्रिसिएशन माइनस। अब अपने को क्या करना है, एमपी को एफसी, एमपी को एफसी मतलब अपने को ले जाना है फैक्टर कॉस्ट में, तो अपने को नेट इनडायरेक्ट मतलब इनडायरेक्ट टैक्स माइनस और सब्सिडी क्या करना पड़ेगा, प्लस। और अब हमें डोमेस्टिक दिया है, डोमेस्टिक दिया है मतलब फीटा, फीटा को हटाना पड़ेगा, फीफा को प्लस करना पड़ेगा। और यहाँ पे क्या दिया है, फीफा का बड़ा भाई दिया है, तो फीफा को अगर माइनस प्लस करोगे तो एन फीफा को भी प्लस करना पड़ेगा। ये हो गया दोस्तों, वैल्यूज अपन डिस्कस करते हैं। तो चार हजार आठ सौ माइनस तीन सौ, चार पांच सौ, चार पांच सौ मतलब चार पांच अस्सी, चार पांच अस्सी, चार तीन अस्सी, चार तीन अस्सी प्लस साठ, चार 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 जीरो। ये हो गया अपना आंसर दोस्तों। Question number three, GDP MP. अब देखो क्या दिया क्या है, नेशनल इनकम, पता ही नहीं, याद ही नहीं रहता। एनएनपीएफसी को कन्वर्ट करना है जीडीपी एमपी में, तो एन से ग्रॉस जाना है तो डेप्रिसिएशन माइनस, एफसी से एमपी जाना है तो indirect tax plus, subsidy minus, और नेट नेशनल से डोमेस्टिक जाना है। नेशनल में कौन रहता है दोस्तों, फीफा रहता है, तो जो रहता है उसको माइनस करेंगे, तो फीफा क्या करेंगे दोस्तों, माइनस, और फीटा क्या करेंगे, प्लस। तो ये वैल्यू निकाल लेते हैं दोस्तों, अपने पास कैलकुलेटर नहीं है तो ये आप बनाओ और मुझे बताओ प्लस प्लस माइनस करके कि फाइनल आंसर कितना आया है। Calculate domestic income, domestic income मतलब क्या होता है दोस्तों, एनडीपीएफसी। तो जीएनपीएफसी को किसमें कन्वर्ट करना है, एनडीपीएफसी में। तो ग्रॉस से नेट जाना है तो भैया डेप्रिसिएशन माइनस। मैंने नेशनल इनकम के उस वीडियो में बताया था कि depreciation is also known as replacement of fixed capital, तो डेप्रिसिएशन क्या हो जाएगा, <coughs> माइनस। अब नेशनल से डोमेस्टिक जाना है, फिर से याद करते हैं, नेशनल मतलब फीफा दिया है उसमें, फीफा उसमें है तो जो है उसको हटाना पड़ेगा, तो फीफा को हटाना पड़ेगा और जो नहीं है उसको प्लस करना पड़ेगा। और एफसी से एफसी जाना है तो कोई काम ही नहीं, इसका कोई मतलब ही नहीं है। कैलकुलेट करो और बताओ दोस्तों फोर्थ क्वेश्चन का आंसर कितना आया है। अब बात करते हैं फिफ्थ क्वेश्चन।
हमें निकालना है डोमेस्टिक इनकम और नेशनल इनकम। डोमेस्टिक इनकम कितना होता है दोस्तों? एनडीपीएफसी, और नेशनल इनकम मतलब होता है एनएमपीएफसी। ठीक, एनडीपीएफसी जीडीपी एमपी को बनाना है एनडीपीएफसी, तो ग्रॉस से नेट जाने के लिए डेप्रिसिएशन माइनस, ठीक, डोमेस्टिक से डोमेस्टिक कोई काम ही नहीं है, factor income from abroad, factor income to abroad का, और एमपी से एफसी जाना है, एमपी से एफसी मतलब हमें जितने में बना है उसको निकालना है, तो इनडायरेक्ट टैक्स क्या करेंगे माइनस, और सब्सिडीज क्या करेंगे प्लस। ये वैल्यूज निकाल के रखो दोस्तों। और आते हैं सिक्स्थ क्वेश्चन में। ओ तेरी, सिक्स्थ क्वेश्चन, अब ध्यान से समझना दोस्तों। सिक्स्थ क्वेश्चन के लिए थोड़ा सा अपन अच्छे से थोड़ी चीजों को क्लियरिटी के साथ बनाते हैं। सिक्स्थ क्वेश्चन, सबसे पहले जब भी आपको ये बैलेंसिंग फिगर वाला क्वेश्चन आए, बैलेंसिंग फिगर वाला क्वेश्चन आए, आपको ध्यान रखना है left hand side right hand side combination से चालू करना है क्वेश्चन। तो ध्यान से समझो, जब भी आपको indirect tax, depreciation, subsidy, factor income to abroad, factor income from abroad, ऐसे मिसिंग फिगर वाले क्वेश्चन दिखेंगे तो आपको एक हेल्प पहले से क्वेश्चन में दी रहेगी, वो रहेगी ग्रॉस और एक नेट, ये दोनों वैल्यू आपको पहले से दिया रहेगा, कोई एक ग्रॉस वैल्यू और एक कोई नेट वैल्यू, जिसके थ्रू आप बैलेंसिंग फिगर के थ्रू आप आंसर्स लाओगे। तो पहले से आपको ये दिया रहेगा, क्या क्या दिया रहेगा, एक ग्रॉस और एक नेट वाला। तो जो ग्रॉस वाला है, जो ग्रॉस वाला है उसको राइट हैंड साइड लिखो G N P at M P, और जो दोस्तों नेट वाला है उसको लेफ्ट हैंड साइड में लिखो। सर उल्टा सीधा कर सकते हैं, कर सकते हैं, बट एक बार, एक बार समझ लो करना क्या है। तो ग्रॉस वाला राइट साइड, नेट वाला लेफ्ट साइड, ठीक है। अब, अब एक एक करके बनाते जाओ। क्वेश्चन में क्या पूछा है, तेल लेने गया, पहले यहां से जो, जो भी वैल्यू चेंज हो रही है उसका फॉर्मूला लिखते जाओ। तो ग्रॉस से नेट पे जाना है तो डेप्रिसिएशन माइनस, ठीक है, नेट नेशनल से जाना है डोमेस्टिक, तो नेशनल में कौन रहता है सर, फीफा रहता है, उसको हटा देते हैं, और फीटा लाना रहता है तो फीटा ला लेते हैं। और फिर एमपी से एफसी जाना है तो आईडीटी माइनस करना रहता है और सब्सिडीज प्लस करना रहता है। अब एक काम करते हैं, वैल्यूज पुट करते हैं। जीएनपी एट एमपी कितना दिया है, अंठावन तीन सौ पचास। डेप्रिसिएशन कितना दिया दोस्तों, consumption of fix capital one six two five, और फीफा कितना दिया दोस्तों, फीफा दिया है 625, और प्लस फीटा कितना दिया है दोस्तों, 865, और आईडीटी कितना दिया है दोस्तों, आईडीटी दिया है, आईडीटी दिया है क्या, आईडीटी दिया ही नहीं है। अच्छा आईडीटी निकालना है, ओ तेरी, आईडीटी दिया ही नहीं है। और सब्सिडीज कितना दिया है दोस्तों, सब्सिडीज दिया है one five four zero, one five four zero. और एनडीपीएफसी भी दिया है क्वेश्चन में, देखो दोस्तों 55915। चलो तो सबसे पहले इस तरफ की वैल्यूज को, इस तरफ की वैल्यूज को सॉल्व करते हैं। फाइव, ठीक है, five eight five zero five. अब अपन इसको ट्रांसफर करेंगे तो ये हो जाएगा 55915, ये हो गया अपना आंसर आ रहा है दोस्तों 2590। अपना आईडीटी कितना आया 2590। सेम ऐसी डेप्रिसिएशन वाला क्वेश्चन बना के देखते हैं।
इसमें भी अपने को क्या करना है, जो ग्रॉस वाली चीज है, जो ग्रॉस वाली चीज है उसको किस तरफ रखना है, राइट साइड। ग्रॉस वाली कोई चीज है क्या? हाँ, जीएनपी एट एफसी है, जीएनपी एट एफसी। और जो नेट वाली चीज उसको कहां रखेंगे, लेफ्ट हैंड साइड। उसकी वैल्यू पहले से पुट कर लो। एनडीपीएफसी कितना, एनडीपीएमपी कितना दिया है, अस्सी हजार, और जीएनपी एट एफसी कितना दिया है, seven five nine two zero. अब इस फॉर्मूले में एक एक करके चीजें माइनस करते जाओ, मतलब सोचते जाओ। ग्रॉस से नेट जाने के लिए डेप्रिसिएशन माइनस, वही पूछा है एक्स। एन से डोमेस्टिक जाना है, नेशनल से डोमेस्टिक, नेशनल में कौन रहता है, फीफा रहता है तो उसको हटाते हैं और फीटा प्लस करना रहता है क्योंकि वो नहीं रहता। और एफसी से एमपी जाना है तो आईडीटी प्लस करना पड़ेगा और सब्सिडीज माइनस करना पड़ेगा। चलो वैल्यूज देखते हैं। Seven five nine two zero minus X minus FIFA, FIFA कितना है दोस्तों पांच सौ, फीटा कितना है दोस्तों, फीटा है सात सौ, और आईडीटी कितना है दोस्तों, आईडीटी है दस हजार छह सौ, और सब्सिडीज दिया है दोस्तों, सब्सिडीज दिया है वन सेवन सेवन जीरो। चलो ये कैलकुलेट करते हैं। हम्म, seven five nine two zero, minus पाँच सौ प्लस सात सौ प्लस दस हजार छह सौ minus one seven seven zero, ये हो गया eighty four nine five zero minus X. तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी दोस्तों डिफरेंस करने से फोर नाइन फाइव जीरो। तो डेप्रिसिएशन कितना आ गया, फोर नाइन फाइव जीरो। एक क्वेश्चन और है दोस्तों, फैक्टर इनकम टू अब्रॉड। अब ध्यान दो, फिर से मैं क्या बोलने वाला हूं, ग्रॉस को किधर रखेंगे, राइट साइड में, और नेट वैल्यू को किधर रखेंगे, लेफ्ट हैंड साइड में। ये हो गया अपना पहले तो लिखने का काम। अब, अ, राइट हैंड साइड से लेफ्ट हैंड साइड जाओ, माइनस डेप्रिसिएशन, नेट से नेशनल से डोमेस्टिक जाना है तो फीफा माइनस फीटा प्लस, और एफसी से एमपी जाना है तो आईडीटी प्लस और सब्सिडीज माइनस। सब्सिडी क्या होगा दोस्तों, माइनस होगा। अब वैल्यूज पुट करते हैं। जीएनपी एट एफसी कितना दिया दोस्तों, फोर टू एट जीरो, एनडीपीएमपी कितना दिया है, थ्री सेवन डबल जीरो, डेप्रिसिएशन कितना दिया है दोस्तों, चार सौ अस्सी, फीफा कितना दिया है, फीफा दिया है दोस्तों चार सौ, फीटा दिया नहीं है, और आईडीटी कितना दिया है, आईडीटी दिया है सर सौ, और सब्सिडी कितना दिया है दोस्तों, सब्सिडी कितना दिया है अस्सी। इसको सॉल्व करते हैं, सॉल्व करते हैं, four two eight zero minus four eighty minus चार सौ प्लस सौ माइनस अस्सी, ये आ गया दोस्तों three four two zero, plus X, ठीक है। और इसको अगर मैं इधर ले जाऊंगा तो ये हो जाएगा थ्री सेवन डबल जीरो, तो आपका आंसर आ रहा है दोस्तों टू एट्टी। एक्स का आंसर कितना आ रहा है टू एट्टी, मैंने इसको इसमें से माइनस किया तो आंसर आ रहा है टू एट्टी।
यहाँ पर होता है खत्म दोस्तों डे नंबर 11। I know day number 11 सबसे ज्यादा और सबसे बड़ा वीडियो है। रीजन बीइंग हमने क्वेश्चन सॉल्व किए हैं, तो क्वेश्चन सॉल्व करने में टाइम लगेगा। मिलते हैं डे नंबर 12 में, बहुत ही बहुत ही जबरदस्त डे है डे नंबर 12, उसमें बहुत से इंपॉर्टेंट डिस्कशन करेंगे अपन। तो मिलते हैं दोस्तों डे नंबर 12 के साथ। यहां पर खत्म करते हैं day number 11 100 day series. Thank you so much दोस्तों, पढ़ते रहिए अच्छे से।